आज आपको स्वागत है आज हम बनाएंगे और भी इसके लिए हमें चलिए 200 ग्राम भी इसा अवा नाखे लिए मेनिज हरी मुश बारी काट लिए दो टेबस कुन शब शप्पण निया बारी काट लिए अधर लेकिन्च बारी काट लिए नमख आठाच हमाच आठाच हल्टी बावलो क्राइब लिए मेनिज जो जोगन एक बड़े बाउन में बिशन काठा डाल देगे अब अब अच्छे से मेश तर लेगे अब पाने डाल देगे पाने डालके अच्छे से मेश तर लेगे दो मिन्ट के लिए अच्छे से मेश कर लेंगे तो भाज़ी डाल देगे रमोक चपकर अध्रस एक मिन्ट के लिए और अच्छे से मेश कर लेगे हमारा बेटर गाड़ा लग रहा है इसलिए हम एक और बाग फाने डाल देगे पतला कर लेगे क्योंकि हमें 10 से 15 मिन्ट इसे पकाना है तो मिन्ट के लिए बीस कर लेगे अच्छे से ताके उसमें गुठलिया ना रहे स्मूथ बेटर बनाने हमें अब इस बेटर को पतली में डाल दिया मैंने अब 15 मिन्ट के लिए इसे पकाना है और मुझे बेटर गाड़ा लग रहा है इसलिए एक बावल और में पाने डाल रहे हूं इसके अंदर बुखलिया ना बने इसलिए 15 मिन्ट के लिए इससे हमें चलाते रहना है स्मूथ बेटर बनाना इसका हमें अब हमारी 15 मिन्ट के लिए अब देश उते हमारा बेटर डेड़ी हो गाए गाड़ा हो गाए अब हमारे 5 मिन्ट हो चुक्ते हैं हमारा बेटर डेड़ी है थाली के फिचले हिससे में इसको फैला देगे अच्छा पत्लाप हमें फैला रहा है इसले प्रेट में भी हम ऐसा ही करेंगे थाली के विचले हिस्ते में इससे फैला लेंगे हमको इससे फैलाने के बास 15-20 मिन्ट के लिए थंडा होने के लिए इससा ही रखना है हमारे खांड़ी खांड़ी हुचकी है अब इसको हम कट कर लेंगे कट करने के बाद इसको हम रोल कर लेंगे बाकी सबके भी हमें इससे ही रोल कर लेंगे कर दो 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 चमस के लिए दो चमस के लिए तड़का प्यान में आदा चमस राए डाल दिया अब हम मिक्स कर लेगे राए पकने तक किसे मिले आएगे अब गैस को कर दो जो हमें जर्पा लगा था में फिस्के डाल देगे सब जगा अच्छी तरह से बारी कटा हुआ देंगे अब अब हमारी खाणी बनके जड़िए अगर आपको मेरी रेस्टी अच्छी लेगे तो मेरी रुडियों को डाल कीजिए और मेरी सुस्कर करना ना भूले को को झाल झाल